दोस्तों, मैं विष्णु प्रसाद और आप देख रहे हैं Tech Reveal. दोस्तों, रिसेंटली बहुत सारे ऐसे लोगों ने मुझे सवाल किए हैं जो जिनका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा हूं, तो एक बार जाके सारे video YouTube related, blogging related जो भी डाउट है एक बार देख लीजिए, जो आपको रिक्वायरमेंट है वो वीडियो देख लीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँगा तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो ये वाला टिक होना चाहिए। ठीक है, और आप आपका जो आज का वीडियो में मैं आप लोगों को गूगल एडसेंस में आ, का जो कोड है कैसे हम वाइजली इसके अंदर में इंसर्ट करेंगे वो चीज़ें दिखाएं, कहाँ पा कहाँ पे अगर हम गूगल एडसेंस का कोड डालेंगे ता, ताकि वो अच्छे से रहेगा और लोग उसमें ज़्यादा क्लिक करेंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों मैं बहुत सारे गूगल एडसेंस का ऐड कोड बना के रखा हूँ, तो उसमें ये जो पेंसिल वाला आइकन है वहाँ पे अगर आप क्लिक करते हो तो जो जो चीज़ें मतलब एडिट करना चाहते हैं, जो जो ऐड कोड को, एडसेंस का ऐड कोड को आप ऐड कोड को चेंज कर सकते हैं। और मैं आप लोगों को ये वीडियो आपको रिकमेंड करता हूँ, पूरा देख लीजिएगा कैसे कैसे मैं ऐड कोड लगाया हूँ वैसा देखिएगा, वैसा बनाइएगा। और एक चीज़ आपको यहाँ पे जो थोड़ा मिस्टेक मैंने किया हूँ, जिसको मैंने सुधार किया था, जिसका रिकॉर्डिंग मैंने किया नहीं हूँ, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि जो seven twenty eight into ninety करके जो डायमेंशन जो भी है, जो पहले वाला कोड हम रख, लगा लगाए हैं उसको थोड़ा रिस्पॉन्सिव कर दीजिए, फिक्स मत रखिएगा, ताकि रिस्पॉन्सिव करने से क्या होता है ना, आपका मोबाइल पे भी आर्ट ठीक से दिखाई देता है। लेकिन अब मैं पहले ऐसा रिकॉर्ड करके बनाया था तो मेरा डेस्कटॉप व्यू में तो अच्छा आया, लेकिन मेरा मोबाइल व्यू में अच्छा नहीं आ रहा था, मतलब आर्ट ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था, तो इसको मैंने चेंजेस किया हूँ। तो आपके हिसाब से आप इसे चेंजेस भी कर दीजिए। और उसके साथ साथ राइट साइड में जो बार है, जो टॉप मतलब वहाँ पे कैसे आर्ट लगाना है, क्या लगाना है, इस वीडियो पूरा देख लीजिए तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन फिर भी आप ये वीडियो देख के सीखते रहिए और साथ ही साथ मैं जो बोल रहा हूँ अभी उसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। ऐड कोड को ऐसा प्लेस कीजिए ताकि यूज़र जो पढ़ने आएंगे उनको ज़्यादा दिक्कत ना आए पढ़ने के टाइम पे। ठीक है, अगर ऐड कोड को चारों ओर भर देंगे तो वो लोग इरिटेट होके चला जाते हैं किसी दूसरे वेबसाइट में। ऐसे क्या होता है ना, आपका एक विजिटर कम होता है। एक विजिटर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, क्योंकि एक एक विजिटर से ही आपका व्यूज़ आते हैं। क्योंकि अगर आप अच्छे से पोस्ट लिखेंगे और अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे, अच्छे से आड़ जहाँ पे लगाना चाहिए वहाँ पे अगर लगाएंगे, ज़्यादा इरिटेट नहीं करेंगे आपका विजिटर को, तो वो आपका हो सकता है आपका बहुत अच्छा मतलब लॉयल विजिटर भी बन जाएंगे, लॉयल मतलब आपका लॉयल रीडर बन जाएगा, आपका ब्लॉग पढ़ने रोज़ आएंगे। तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, आपको काफ़ी ज़्यादा उससे बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों मैं जैसे जैसे कर रहा हूँ वैसे वैसे आप ऐड कोड लगाइएगा, पूरा वीडियो को देखते रहिएगा और ऐड मैंने जैसे जैसे किया हूँ वैसे वैसे आप लगाइएगा आपके अकॉर्डिंग। जहाँ पे आपको लगता है कि हाँ यहाँ पे क्लिक आ सकता है और यूज़र ज़्यादा इरिटेट ना होंगे तो उस उसी जगह पे आपको ऐड कोड को लगाना है। और ऐड कोड को लगाने के बाद मैं और एक चीज़ें बताना चाहता हूँ कि आपको कोई ऐसे एरो मार्क नहीं देना है या कोई ऐसे स्पॉन्सर लिंक जो है वो नहीं अ, मतलब बताना है कि स्पॉन्सर लिंक है, यहाँ पे क्लिक करने से मुझे पैसा मिलेगा तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, ये कर दीजिए, वो कर दीजिए, वो सारी चीज़ें नहीं बताना है।
बैक साइड ठीक है।
अगर आप ऐसा करेंगे तो ये गूगल एडसेंस का पॉलिसी के खिलाफ वो है, तो उसमें क्या होगा ना, आपका गूगल एडसेंस अकाउंट सस्पेंड हो सकता है। तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, मतलब कोई भी आरो पर कोई भी निशाना, कोई भी ब्लिंकिंग करके किसी ऑब्जेक्ट को मतलब एक नोट नोटिफिकेशन मतलब ऐसे नोटिफाई करना कि जैसे यहाँ पे क्लिक करना, ऐसे मार्क कर देना, तो उसको मतलब करना नहीं चाहिए। ऐसा करने से प्रॉब्लम है आपके ऊपर, ठीक है। और इसीलिए मैंने यहाँ पे जो लिखा था ना, तो वो उसको मैंने हटा दिया। वैसे आपको हटा देना है। अगर लिखा होगा कि ऐड कोड और लिखा होगा कि स्पॉन्सर ऐड, ऐसा जो अगर लिखा होगा ना, आ, तो उसको रिमूव कर देना चाहिए, ठीक है। मैं जैसे जैसे रिमूव किया हूँ वैसे वैसे रिमूव कीजिए, और जैसे जैसे मैंने ऐड को प्लेस किया हूँ वैसा ठीक वैसा ही ऐड को प्लेस कीजिए। आपका मतलब पेज लोडिंग स्पीड भी ठीक ठाक रहेगा और क्लिक होने की पॉसिबिलिटी भी थोड़ा अच्छा रहेगा और यूज़र को भी अच्छा लगेगा, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ ये वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हाँ यार, और एक बात, आपको इस वीडियो को सारे दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। बाय।